तो चलो इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक कंपाउंड ए को आप ट्रीट करते हो सोडियम से तो बी फॉर्म करता है, एंड PCl5 से रिएक्ट करने पे ऑप्शन क्या बनेगा, सी बनता है, ठीक है। और बी सी दोनों का आप रिएक्ट करवाते हो तो आपको मिलता है diethyl ether. तो आपसे ए बी सी को पहचानने बोला गया, तो आप क्या करना, सबसे पहले ऑप्शन को देखो। तो आप देखो कि सब जगह जो ए के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, इथानॉल है, इथानॉल है, इथानॉल है और इथाइल क्लोराइड है। तो ध्यान देंगे इन सारे ऑप्शन में से ऐसा कौन सा कंपाउंड होगा जो sodium plus PCl5 दोनों से रिएक्ट करेगा। तो सिंपल सा बात है कि इथानॉल और इथाइल क्लोराइड, आपके पास ए के लिए दो ही ऑप्शन है, एक है इथानॉल हो सकता है या तो हो सकता है इथाइल क्लोराइड। तो आपका जो ए है सोडियम से भी रिएक्ट करना चाहिए और PCl5 से, तो आपका जो इथानॉल है वो सोडियम और PCl5 दोनों से रिएक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि इसके पास ओ से एच लिंक है तो सोडियम से रिएक्ट करेगा, और ओ एच ग्रुप है जो PCl5 से रिएक्ट करके ओ एच का हटा हटा के आप सील लगाते हो। इसका मतलब कंपाउंड ए कंफर्म होने के लिए कंपाउंड ए क्या होगा, तो कंपाउंड जो ए होगा ये होगा C H three C H two O H, यानी आपका कंपाउंड ए फॉर्म करेगा। इस कंपाउंड में अगर आप सोडियम डालते हो तो ए एसिडिक एच निकलेगा, यहाँ पे बनेगा C H three C H two O minus, ethoxide ion form करेगा, ये आपका बी बन जाएगा। सी क्या बनेगा, तो PCl5 से रिएक्शन करने पे क्या होता है, ए पूरा का जो पूरा ओ एच आपको दिख रहा है उसको हटा के आप सी लगा देना, यानी बन जाएगा इथाइल क्लोराइड। अब इस बी को जब सी में आप ऐड करते हो तो आप पढ़े होगे विलियमसन सिंथेसिस, तो यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल है ये अटैक करेगा और इसको निकाल देगा सी एल को, और यहाँ पे एक ईथर फॉर्म करेगा C H three C H two O C H two C H three, diethyl ether through Williamson synthesis, ठीक। तो इसका मतलब आपका जो सी और बी और ए हम लोग पहचान लिए, तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ये आंसर होगा डी। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस। इस तरह के कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस के लिए हमारे साथ बने रहे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में।